हाय गाइस, इस ट्यूटोरियल में हम लोग replace मेथड के बारे में देखेंगे। Replace मेथड भी एक स्ट्रिंग रिटर्न करता है और ये लेता है आर्गुमेंट के तौर पर दो कैरेक्टर्स, जिसको इस पहला कैरेक्टर जो होता है उसको वह ओल्ड कैरेक्टर होता है, दूसरा कैरेक्टर होता है न्यू कैरेक्टर। यानी कि ओल्ड कैरेक्टर मतलब किस कैरेक्टर को आप चेंज करना चाहते हैं और न्यू कैरेक्टर मतलब किस कैरेक्टर से आप चेंज करना चाहते हैं। ठीक है, ओल्ड कैरेक्टर मतलब ये हट हट जाएगा और न्यू कैरेक्टर मतलब ओल्ड कैरेक्टर की जगह ये न्यू कैरेक्टर आएगा। ओके, ये होता है meaning. Example string S T geeky shows आपने लिखा system dot out dot println S T replace E W E को आप हटाना चाहते हैं, ये ओल्ड कैरेक्टर है आपका, और जहाँ भी ई होगा वहाँ आप डब्लू रिप्लेस करना चाहते हैं, तो जहाँ जहाँ भी ई है वहाँ वहाँ क्या हो जाएगा, डब्लू इंसर्ट हो जाएगा। ओके, चलिए इसको प्रैक्टिकली देखते हैं। Geeky Shows, यहाँ हमने लिखा system out dot println name replace Y, जहाँ भी वाई है इस यहाँ जहाँ भी वाई है, ठीक है, इसमें जहाँ भी वाई है यहाँ आपने लिखा हुआ, इसको रेफरेंस किया हुआ है कि आप किस पर काम कर रहे हैं, किस पर रिप्लेसमेंट मेथड लागू किया गया, इस पर किया गया। ठीक है, सो इसमें आपने क्या कर, इसमें आप क्या कर रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि जहाँ भी वाई है वहाँ आई कर दो, जहाँ वाई है वहाँ आई कर दो, तभी जब ये रन करेगा तो ये Geeky Shows कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, वाई यहाँ आपको नहीं, यहाँ आपको आई दिखाई देगा। ठीक है, और अगर बहुत सारे वाई हैं तो ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जैसे आप इसको रन करेंगे सभी वाई कन्वर्ट हो जाएंगे आई में। ठीक है, बस यही है रिप्लेस। I hope कि आप लोगों को ये समझ में आएगा। Thanks for watching.